Start. Hello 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 hello, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आप लोगों का Income Tax की लाइव क्लास के अंदर। आज हम जो यहाँ पे ये मुलाकात कर रहे हैं, ये मुलाकात बहुत लंबी चलने वाली है। एलआईसी की तरह होगी बेटा, जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी। इंटरमीडिएट के बाद थोड़ा छोड़ देंगे आपको, फाइनल में भी पढ़ाना है, सीए भी बनाना है, उसके बाद जॉब भी लगवानी है। खैर, हमारी जो ये मुलाकात है, यानी कि जो इस बैच मुलाकात है, उस बैच का एक ऑब्जेक्टिव है, और वो ऑब्जेक्टिव क्या है कि भैया Income Tax में लेने हैं अच्छे नंबर, मतलब टैक्सेशन में लेने हैं अच्छे number, income tax plus GST दोनों मिला के। क्या बोलती पब्लिक? कम ऑन, यस और नो? और अच्छे मार्क्स तभी आएंगे जब टीचर अच्छा पढ़ाए और बच्चा अच्छे पढ़े, और इन दोनों के अंदर पार्टिसिपेशन होना चाहिए। आप लोग ऐसे बैठे रहोगे बुत बन के तो भाई सब मज़ा नहीं आएगा। I think ये आपकी ओनली लाइव क्लास है जहाँ पे आप मुझे भी देख सकते हो, मैं आपको भी देख सकता हूँ, अदरवाइज आप सिर्फ टीचर से चैट ही करते रह जाते हो, है ना। तो प्लीज़ मुझे आपको देख के बहुत मोटिवेशन मिलती है, आप लोग पार्टिसिपेट करते रहिएगा, मज़ा आएगा। अच्छा, सबसे पहले आपके मन में सवाल होगा, मास्टर किताबें कहाँ हैं, किताबें किससे पढ़ाएगा हमें मास्टर, किससे पढ़ाएगा? तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों को एक तो मिलेगी हमारी तरफ से पीडीएफ, राइट, यानी कि ई बुक, एक मिलेगी आपको hard copy, right. Hard copy बनने में अभी थोड़ा सा समय लगेगा, आप सबको पता है Income Tax में अमेंडमेंट्स आती हैं, तो वो समय आपको बता दिया जाएगा और वो बुक फिर आपके घर तक पहुंचा दी जाएगी, राइट। और साथ साथ में यहाँ पे क्लास में मैं बनाऊंगा अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे नोट्स। हैंड राइटिंग देख रहे हो, ऐसे मोती जैसी चमक रही है, राइट। ये नोट्स जो भी क्लास में बनेंगे मैं आपके साथ शेयर कर दिया करूंगा, ताकि आप लोगों को बहुत ज़्यादा नोटिंग ना करनी पड़े घर पे, राइट। लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं कि नहीं नहीं मैं तो अपनी हैंड राइटिंग से नोट करके ही पढ़ूंगा अच्छे से, तो आप कर लेना, लेकिन मेरी तरफ से पीडीएफ आपके साथ शेयर जो है वो हो जाएगी। Is that clear to everyone? Come on, बोलते जाओ। वीडियो वालों थम्स अप कर दिया करो, हाँ के लिए थम्स अप, ना के लिए थम्स डाउन। बहुत ही बढ़िया, शाबाश। तो मैं आप लोगों को ये सारे नोट्स शेयर करता हुआ चलूंगा, पीडीएफ जो जो चैप्टर की बनती जाएगी वो शेयर करता हुआ चलूंगा, और जैसे ही हमारी सारी पीडीएफ कंप्लीट हो जाएंगी उसकी प्रिंटेड बुक आपके घर पे पहुंचा दी जाएगी। Is that clear? Come on, yes और नो बोल दो। चलो जी, तो सबसे पहली बात तो ये हो गई। मैं इससे ऊपर एक बात लिखना चाहूंगा, हमारा टारगेट होना चाहिए कि हम लोग हम लोग 65 प्लस मार्क्स लेके आएंगे टैक्स लॉज के अंदर, 65 प्लस मार्क्स लेके आएंगे टैक्सेशन के अंदर। और मैं आपको उसका तरीका भी बताऊंगा बेटा कैसे। सब लोग सबसे पहला प्रण मेरे साथ ये लेंगे, ध्यान से ध्यान से ध्यान से, सबसे पहला प्रण मेरे साथ ये लेंगे कि आप लोग अपना एक एटीट्यूड डेवलप करेंगे, और वो एटीट्यूड है सीखने वाला एटीट्यूड। आपने अगर यूट्यूब पे मेरी वीडियो देखी हो तो मैं हमेशा बोलता हूँ ना कि सीखना शुरू तो जीतना शुरू। सीखने वाला एटीट्यूड, और सीखने वाला एटीट्यूड बचपने के साथ चाहिए मुझे, बचपने के साथ। ये बचपना क्या होता है, याद करो ना, तुम लोग कितने क्यूरियस रहते थे जब तुम छोटे थे, सब कुछ सीखना था, एंजॉय करके सीखना था, खुश रह के सीखना था। और जैसे जैसे बड़े होते गए, खासकर CA Intermediate में आ गए, तो अब तुम पता कैसे तुम्हें क्या लग रहा होता है, है हम नहीं हंसेंगे, हंस के कोई पढ़ाई होती है, पढ़ाई होने के लिए तो ऐसे ऐसे करना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप सीखेंगे, खुश रह के सीखेंगे तो बहुत सही हम जो है नंबर स्कोर कर पाएंगे। तो फर्स्ट रिक्वायरमेंट है 65 प्लस मार्क्स स्कोर करने की कि आपको एक लर्निंग एटीट्यूड जो है वो डेवलप करना पड़ेगा, और लर्निंग के साथ साथ आपको क्या रहना पड़ेगा, हैप्पी रहना पड़ेगा। यानी कि हम लोग हैप्पी लर्निंग करने वाले हैं। Is that clear? Come on, yes और नो? अब देखो मैं आपको दिखाता हूँ, मैं यहाँ पे कुछ एक्टिविटी करने को बोलूंगा, आप में से आधे बच्चे करेंगे, आधे बच्चे कहेंगे हैं हम कोई छोटे बच्चे हैं, और यहीं पे दुनिया फंस जाएगी। बेटा आओ मेरे साथ एक एक्टिविटी करो, हाथ जोड़ो, हाथ जोड़ो, हाथ जोड़ो, ऊपर देखो और बोलो भगवान thank you. Sir क्यों thank you बुलवा रहे हो सर? बेटा मैं इसलिए thank you बुला रहा हूं क्योंकि पहले मैं यहाँ पे 65 की जगह पे 60 लिखता था और अब मैंने 65 लिखा है, उसका कुछ तो कारण होगा कि मैंने 65 लिखा, 5 नंबर मैंने क्यों बढ़ा दी। हाँ कारण है बेटा, अगर मैं बात करता हूँ ओल्ड सिलेबस की तो आपके पास जो Income Tax होता था वो होता था 60 मार्क्स का, और जो GST होता था वो होता था 40 मार्क्स का। और हम बोलते थे बेटा GST में 30 ले आई हो और इसमें ना कोशिश करना 60 में से 30 ले आई हो, बहुत है, 60 हो जाएंगे। लेकिन अब पता है क्या हो गया है, न्यू सिलेबस में बेटा Income Tax हो गया है 50 मार्क्स का और GST भी हो गया है 50 मार्क्स का। बोलो भारत माता की जय। अब यहां पे फायदा क्या हुआ है, GST हमेशा से एक स्कोरिंग सब्जेक्ट जो है वो रहा है, और अब हम लोग GST से ही पास होने का जुगाड़ कर लेंगे, यानी कि भैया 40 तो इसी में ले आएंगे। लेकिन याद रखना 40 पे पास नहीं होते, 40 पे पास नहीं होते बेटा, 40 का टारगेट कभी नहीं लेना, 60 से ऊपर का टारगेट लेके चलेंगे हर पेपर में। अब इधर देखिए 40 इसमें आ गए तो भाई इस 50 में 50% तो लिया होगे कम से कम। और जैसे ये इसमें जुड़ गए, कहंदी हुंदी सी चंतकरा बना दे, ओए होए मजा आ गए, मजा आ गए, मजा आ गए। 65 मार्क्स जो है वो आने वाले हैं भाई, लॉटरी लग गई है आप लोगों की। GST किसी से भी पूछ लेना, GST कंपैरेटिवली इंटरमीडिएट में ज़्यादा स्कोरिंग होता है और वो अब 40 की जगह आपके एग्जाम में 50 नंबर का आता है। यानी पहले हम उसमें 30 स्कोर करने का टारगेट रखते थे, अब हम उसमें 40 स्कोर करने का टारगेट रखेंगे, Income Tax का बोनस जोड़ेंगे और बल्ले बल्ले अमृतसर टू एलए। क्या बोलती पब्लिक? कम ऑन बोल दो। तो हमारा सबसे पहला गोल इस बैच का यही है कि हर बच्चा जो मेहनत करेगा, जो टीचर के साथ जुड़ा रहेगा, वो कम से कम कितने मार्क्स स्कोर करेगा, 65 मार्क्स स्कोर करने का टारगेट रखेगा। ठीक है जी, ठीक है जी, come on come on come on come on come on, right. अब ये सब करने के लिए इसको बेटा इस रूल को भूल मत जाना जो रूल मैंने बताया है, you have to have a learning attitude and you have to have a happy mind, right. जैसे कि बचपन में होता था, यानी जो मैं यहाँ पे आपको एक्शन करने के लिए बोलूंगा, जो पार्टिसिपेशन के लिए बोलूंगा, वो आप लोग करने वाले हैं। क्या बोलती पब्लिक? कम ऑन। अच्छा अब, अब एक चीज सर, हम ना, हम ना बिल्कुल ना बच्चों की तरह बताओ सर कि हम ना अपने साथ क्या क्या रख के बैठे हैं कि हमारी पढ़ाई ना बहुत अच्छी हो। तो मेरी क्लास में मैं आपसे उम्मीद करता हूं नंबर 1 कि आप एक पानी की बॉटल जो है साथ में रख के बैठेंगे। बेटा टैक्स ना, टैक्स मैं आपको डरा नहीं रहा, मैं आपको बता रहा हूं, डरा नहीं रहा, बता रहा हूं।
टैक्स में अगर आप Income Tax और GST के मॉड्यूल को जोड़ देते हो तो आपको पता है नंबर ऑफ पेजेस कितने बनते हैं। Income Tax और GST के मॉड्यूल को अगर जोड़ देते हो तो नंबर ऑफ पेजेस कितने बनते हैं? बस यही कुछ 2400 के आसपास, 2400, 2400, राइट। अब अच्छा डरना नहीं, मैंने क्या बोला था, मैं डरा नहीं था, ये फैक्ट है बेटा, ये फैक्ट है। डराते पता कैसे? पता है 24,000 पेज पढ़ने पड़ेंगे, ये फैक्ट नहीं है ना, फैक्ट है 2400 पेज है। पानी की बोतल साथ रख के बैठिए, क्लासेस थोड़ी सी लेंदी होंगी, क्लासेस में थोड़ा सा टेक्निकल पार्ट भी इन्वॉल्व होगा, तो पानी पीते रहिए, सिप सिप लगाते रहिए, ऑक्सीजन की सप्लाई जाती रहेगी, हिट रहेंगे। दूसरी बात, अपने पास आप लोग एक रजिस्टर बनाएंगे, राइट। उस रजिस्टर में आप लोग नोटिंग करेंगे। नोटिंग कब करेंगे? नोटिंग दो, दो सिचुएशंस में करेंगे। नंबर वन, पहली प्रेफरेंस ये होगी कि जब मैं कहूं, जब मैं कहूं आपको नोट करने के लिए, ठीक है, तो जब टीचर बोले। नंबर टू, अगर आपकी आत्मा को शांति नहीं मिल रही, हाथ रुक ही नहीं पा रहा, अपने आप उठकर रजिस्टर के पास जा रहा है, भाई कर लो नोट, इतना भी मत रोको अपने आप को, राइट। तो अगर आपको सेल्फ रिक्वायरमेंट लगेगी तो, क्योंकि कई बच्चों को हमेशा से नोट करके पढ़ने की ही आदत होती है। सर आप ये वाली पीडीएफ हमारे साथ शेयर करोगे क्या? बोलती पब्लिक शेयर करेंगे कि नहीं? यस और नो बोलो। आंसर is yes, बिल्कुल शेयर करेंगे, बिल्कुल शेयर करेंगे, बिल्कुल शेयर करेंगे, क्यों शेयर नहीं करेंगे? ओके, अच्छा जी, तो आपको रखनी है एक वाटर बॉटल, आपको रखना है अपने साथ एक रजिस्टर, और साथ में आपको रखने हैं बेटा बहुत सारे, बहुत सारे क्या, पेन। कोशिश करें आप ब्लैक पेन ज़्यादा यूज़ करें, क्योंकि आपको भी पता है कि इंस्टीट्यूट के पेपर में सिर्फ कौन सा पेन अलाउड है, ब्लैक पेन अलाउड है। लेकिन सजना है मुझे सजना के लिए, यानी कि थोड़े से अच्छे नोट अगर बनाना चाहते हैं तो आप लोग ब्लू, रेड और ग्रीन पेन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन प्राइमरली आप कौन से कलर का पेन यूज़ करने वाले हैं, जल्दी बताइए मुझे, कम ऑन टेल मी, जल्दी बोल दो। ब्लैक पेन ही यूज़ करने वाले हैं। और एक बात आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि जिस पेन से पेपर देने भाई, आज से उसको साथ में रखो ताकि आपके हाथ में वो फिट बैठ जाए। आपका पेन जैसे विराट कोहली का उसका बैट है ना बेटा, वैसे ही आपके लिए बैट आपका पेन ही है। अब विराट कोहली सोचो मैच खेलने जा रहा है और एकदम नया नया बैट को उसके हाथ में दे दे, भाई वो सेट ही नहीं हो पाएगा। Is that clear? बोलिए हाँ के ना? कम ऑन, कम ऑन। अच्छा जी, पार्टिसिपेशन के बारे में मैं आपसे बातचीत कर चुका हूं, बस इतनी सी चीज़ें अपने पास रखिए और सो एक कोशिश कीजिए कि डिस्ट्रैक्शन फ्री इन्वायरमेंट में, DFE, distraction free environment के अंदर जो है वो बैठे, आसपास कोई डिस्ट्रैक्शन ना हो, आसपास कोई, मैं ये नहीं कह रहा कि आप एकदम ताजमहल टाइप की जगह बैठे, सिंपल सा अपने टेबल चेयर पर बैठे, लेकिन वो डिस्ट्रैक्शन फ्री जगह होनी चाहिए। Is that clear? Come on, come on, come on, yes और नो? अच्छा जी, then sir आपकी पढ़ाने की अप्रोच क्या रहेगी? देखो भाई, मेरी पढ़ाने की अप्रोच बहुत सिंपल है। मैं आपको भर भर के एग्जाम्पल्स दूंगा, स्टोरीज सुनाऊंगा, ठीक है, फुल ऑन एनर्जी के साथ आपके साथ लगूंगा और उसके बाद रीडिंग करवाऊंगा। रीडिंग, रीडिंग करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बेटा, बहुत ज़्यादा ज़रूरी। अगर मैं सिर्फ आपको एग्जाम्पल, स्टोरी और एनर्जी ही देता रहा और मैंने आपसे रीडिंग नहीं करवाई, आपको ये दिक्कत होगी एग्जाम के अंदर, क्योंकि पेपर में क्वेश्चन कौन रीड करेगा? मैं रीड करूंगा कि आप रीड करोगे? आप रीड करने वाले हो। और एक बात, एक बात आज अपनी पहली बात अगर आप लिखना चाहते हो अपने रजिस्टर में तो लिख लो बेटा, readers are leaders, readers are leaders. अगर आपके अंदर रीडिंग कैपेबिलिटी आ गई, आप अच्छे से रीड कर पा रहे हो, तो डेफिनेटली आप फिर सेल्फ लर्निंग मोड में चले जाओगे। आप कुछ भी खुद से अच्छे से पढ़ सकते हो, समझ सकते हो, अंडरस्टैंड कर सकते हो और उसको एग्जाम में लिख के आ सकते हो। Is that clear? Come on, come on. अच्छा जी सर, आपकी जो ये क्लासेस होंगी, ये कोई आप हमें पुरानी क्लासेस तो देने का प्लान नहीं कर रहे? दुष्टो लाइव हूँ, लाइव, लाइव, ये पुराना थोड़ा ना चल रहा, टाइम देख लो घड़ी में। आपके May 24, नवंबर 24 के लिए ये क्लासेस एप्लीकेबल रहेंगी, सारी फ्रेश क्लासेस मिलेंगी, एकदम लाइव आपके साथ हम लोग रहने वाले हैं। Is that clear? सब पढ़ने की और अप्रोच कैसे रहने वाली है सुनो भाई, तो हमारी क्लास हुआ करेगी लगभग डेढ़ घंटे से दो घंटे के बीच में। हर क्लास के लास्ट में हम लोग क्या बना लेंगे, एक रिवीजन वीडियो हर क्लास के एंड में बना ही लेंगे, हर क्लास के एंड में। और अच्छी बात बताऊं, ये रिवीजन वीडियो तुम लोगों को मिल जाएगी विदाउट एनी व्यू लिमिट। देखो, नहा लो इससे, रोज देखते रहो इसको बेटा बार बार चला के। यानी लगभग दो घंटे की क्लास और बीस मिनट की रिवीजन वीडियो हो जाया करेगी उस क्लास की, और ये वीडियोस आप लोग देख पाएंगे without any limit. Thank you लिखो जरा चैट में। यानी साथ के साथ रिवीजन बाबू, साथ के साथ रिवीजन, राइट। तो क्लास होगी, रिवीजन होगी और उसके बाद बेटा आपके होंगे टेस्ट। आपको हम लोग chapter wise self evaluated test देते रहेंगे, यानी कि ऐसे टेस्ट जो आपने खुद इवेल्युएट करने हैं। सर आप हमारे टेस्ट चेक नहीं करोगे? करेंगे बेटा, करेंगे, वो बड़े वाले जब टेस्ट होंगे तब करेंगे। Is that clear? सो बड़े वाले कौन से? हाफ सिलेबस हो गया, फुल सिलेबस हो गया, वो टेस्ट आपके हम लोग चेक करेंगे। Is that clear? और चेक करके आपको वापस भी देंगे। बोल दो हाँ कहना, कम ऑन कम ऑन। तो ये हमारा पैटर्न रहने वाला है कि भाई पहले क्लास लो, रिवीजन वीडियो बनाओ और उसके बाद आपका टेस्ट ले लो। अच्छा जी, देन इसके बाद डाउट सपोर्ट के लिए मैं आपको अलग से एक वीडियो दूंगा, डाउट सपोर्ट वाली वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, वो गाइडलाइन ज़रूर देखिएगा, वो सब आपको पता होना चाहिए। अब हम सीधा चलते हैं अपने पेपर पैटर्न के ऊपर कि हमारे पेपर का पैटर्न क्या होता है। आइए ज़रा मेरे साथ जुड़िए एक बार। डाउट सपोर्ट के लिए गाइडलाइन, डाउट सपोर्ट के लिए वॉच डेडिकेटेड वीडियो, वो जो उसकी एक अलग से वीडियो मैंने बना के आपको दूंगा मैं, डाउट सपोर्ट गाइडलाइन, उसी के हिसाब से आप लोग मुझसे डाउट्स वगैरह लेंगे। एनीवेज, अब आ जाते हैं भाई साहब हमारा पेपर पैटर्न कैसा होने वाला है। हमारे पास जो है वो पेपर में क्या क्या आने वाला है। तो एक बात तो आपको पता है कि हमारे पास कितने मार्क्स का पेपर होता है, कम ऑन टेल मी, जल्दी बोलिए, हंड्रेड मार्क्स। और अब आपको पता चल गया है फिफ्टी मार्क्स किसके, Income Tax के, फिफ्टी मार्क्स किसके, GST के। Income Tax को डायरेक्ट टैक्स भी बुला सकते हैं और GST को इनडायरेक्ट टैक्सेस भी बुला देते हैं। अभी हम इनको पढ़ेंगे क्यों होता है डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्या होता है, सारी बातें पढ़ेंगे। बट अब सर क्या इसके अंदर हमें एमसीक्यू एमसीक्यू भी आते हैं, MCQ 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 MCQ, foundation वालों एमसीक्यू। आंसर इज यस, इसके अंदर एमसीक्यू भी आते हैं थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट, यानी ये मान के चलो पंद्रह इसमें पंद्रह इसमें। कम ऑन कम ऑन बोल दो। और आपका जो डिस्क्रिप्टिव पेपर हो गया वो थर्टी फाइव मार्क्स का इसमें, थर्टी फाइव मार्क्स का इसमें। किसी को कोई दिक्कत परेशानी यहां तक तो बताए मुझे, क्लियर है मामला बिल्कुल? कम ऑन थम्स अप दे दो अगर क्लियर है तो। बहुत ही बढ़िया, शाबाश। अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिएगा everyone, please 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 focus. बेटा as per the new syllabus in MCQs के अंदर कुछ चेंज हो सकता है, अभी किसी को भी नहीं पता। वो चेंज क्या हो सकता है, वो चेंज क्या हो सकता है? पहले आपके जो एमसीक्यूज हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा बच्चों, ये अब पहले सबसे पहला चेंज क्या हुआ है, पहले आपके पास आठ सब्जेक्ट थे, आठ में से चार सब्जेक्ट के अंदर एमसीक्यू आते थे। अब आपके पास छह सब्जेक्ट हैं और छह के छह के अंदर आपके पास जो है वो एमसीक्यूज हैं। Is that clear? Come on, yes और नो? अच्छा जी सर, क्या पहले टैक्स में, क्या पहले टैक्स में एमसीक्यू होते थे? आंसर इज यस, पहले टैक्स में बेटा एमसीक्यू होते थे और थर्टी परसेंट ही आते थे, और उसमें एक कैच ये थी कि एक केस स्टडी आती थी, फिर उसके कुछ एमसीक्यूज आते थे और फिर कुछ आपके इंडिपेंडेंट एमसीक्यू आते थे, यानी कि एक मिश्रण, एक मिक्सचर आता था case study based MCQ plus individual MCQs का। Is that clear to everyone? Case study based MCQ क्या होती थी? पहले पूरी कहानी बना देते थे। राज, राज जो मोहब्बत में था, उसकी गर्लफ्रेंड से उसका डाइवोर्स हुआ, फिर उसने बहुत मेहनत करी, बिजनेस में पैसा कमाया, बहुत सारी बातें लिखी होती थी और फिर आपसे कुछ एमसीक्यूज पूछते थे, राइट। इंडिपेंडेंट एमसीक्यू क्या होते थे? किसी भी चैप्टर का कोई भी टॉपिक उठाया और आपसे एमसीक्यू पूछ डाला। Is that clear to everyone? Come on come on. लेकिन अब जो icai ने नया सिलेबस निकाला है उसमें icai ने बोला है कि थर्टी परसेंट केस बेस्ड एमसीक्यूज होंगे, केस सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यू। तो अभी इस पे क्लैरिटी नहीं है। क्यों क्लैरिटी नहीं है? कोई बताएगा क्यों क्लैरिटी नहीं है? क्योंकि अभी एक भी पेपर हुआ ही नहीं है। तो जैसे ही icai के मॉक टेस्ट आएगा, आरटीपी आएगी, जैसे icai की पेपर हो जाएंगे, तो हमें इस पे क्लैरिटी मिल जाएगी कि भाई साहब जो एमसीक्यूज आते हैं वो केस बेस्ड ही आएंगे या इंडिपेंडेंट वाले भी अभी रहेंगे। बट एक बात पक्की है कि थर्टी परसेंट एमसीक्यू आने वाले हैं। Is that clear to everyone? Come on. अच्छा, अति दुखी आत्मा, डाउट नंबर तीन, सर क्या एमसीक्यू में नेगेटिव मार्किंग भी होती है? हाथ जोड़ें, हाथ जोड़ें, हाथ जोड़ें और ऊपर देख के बोले भगवान थैंक यू। क्यों थैंक यू? नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नहीं है। सोच के देखो। अब आप लोग मेरे साथ जरा जुड़ना बच्चों, मेरी बातों को बहुत ध्यान सुनना और देखो मैं ना बहुत दिल से पढ़ाता हूं और मैं चाहता हूं कि आप भी दिल से पढ़ो और हमारे दिल आपस में मिले। जो मैं बोल रहा हूं उस बात को बहुत, उस बात को बहुत ध्यान सुनना। आपको लग रहा है आप मेरे पास सौ नंबर के लिए आए हो, मुझे लग रहा है आप मेरे पास डेढ़ सौ नंबर के लिए आए हो। मैं आपको बेटा हंड्रेड मार्क्स का तो टैक्स पढ़ाऊंगा और मैं आपको ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आपके हर पेपर के अंदर एटलीस्ट दस नंबर ऐड होंगे।
तो एक तो टैक्स में आपके सौ के लिए पढ़ा ही रहा हूं आपको, और आपका अकाउंट्स हो गया उसमें दस नंबर ऐड कराऊंगा, कॉस्टिंग में दस नंबर ऐड कराऊंगा, ऑडिट में, ऑडिट का बैच भी जल्दी शुरू कर रहे हैं वो भी बता दूंगा, उसमें भी दस नंबर ऐड कराऊंगा, आपके एफ एम एस एम के अंदर भी दस नंबर ऐड कराऊंगा, कॉस्टिंग के अंदर भी दस नंबर ऐड कराऊंगा। तो सोचो सौ के पैसे, डेढ़ सौ का मजा, और जीवन में क्या चाहिए, है ना बेटा। अब जरा ध्यान से सुने, नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं है इसके अंदर। और आपको बच्चों आज जो मैं एक राज की बात बता रहा हूं उसे ध्यान से सुनना, उसे ध्यान से सुनना बच्चों। आपके छह पेपर हैं, सौ नंबर का एक है, टोटल कितना हो गया छह सौ। पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए? कम ऑन एनीवन, पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए? Come on tell me. पास होने के लिए आपको मार्क्स चाहिए, पासिंग मार्क्स हो गए हमारे पास मिनिमम तीन सौ। कम ऑन, यस और नो। अब जरा ध्यान से देखो बेटा, इस छह सौ में से एक सौ अस्सी मार्क्स के एमसीक्यूज आने वाले हैं जिसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। इस छह सौ में से एक सौ अस्सी मार्क्स के एमसीक्यूज आने वाले हैं जिसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूं, टैक्स देखो, अकाउंट्स में पहली बार एमसीक्यू आएंगे, कॉस्ट में पहली बार एमसीक्यू आएंगे, ठीक है जी, एफएम में पहली बार एमसीक्यू आएंगे। पहले से ही ऑडिट में, एसएम में और टैक्स में पहले भी एमसीक्यूज थे, आज भी एमसीक्यूज हैं, और लॉ में पहले भी एमसीक्यू थे, आज भी एमसीक्यूज हैं। Come on, yes और नो, कम ऑन। अब मेरी बात सुनिएगा बच्चों, एक टैक्स के पेपर को छोड़ के जिन पेपर में पहले एमसीक्यूज थे, मैं आपको उनकी गारंटी दे रहा हूं, ऑडिट की, एसएम की, लॉ की, भाई साहब इनके एमसीक्यूज में मार्क्स स्कोर करना बहुत आसान होता है। मेरे पास कॉपीज पड़ी हैं अभी बच्चों की ऑडिट की पिछले एग्जाम की, जिसमें थर्टी में से ट्वेंटी सेवन मार्क्स आए हैं, ट्वेंटी एट मार्क्स आए हैं एमसीक्यूज में। हेलो, साथ में हो मेरे, साथ में हो, आप समझ रहे हो? यानी कि बच्चा अप टू नाइंटी परसेंट तक स्कोर कर रहा है बच्चों, नाइंटी परसेंट तक स्कोर कर रहा है, वो सोच के देखो। टैक्स में एमसीक्यूज कंपैरेटिवली टफ होते हैं। सर आप कैसी बात कर रहे हो, आप टैक्स पढ़ा रहे हो और बोल रहे हो टैक्स में एमसीक्यू टफ होते हैं, आप तो हमें मोटिवेशन दो ना, कह रहे आसान होते हैं। बेटा मोटिवेशन और झूठी मोटिवेशन के बीच में फर्क होता है। झूठी मोटिवेशन एग्जाम में फुस कर देती है आपको, राइट डायरेक्शन आपको एग्जाम में आगे बढ़ाती है। तो मेरी बात को ध्यान सुनिएगा, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि बेटा इसमें सोच के देखो, आपके पास जो मार्क्स का जुगाड़ हो रहा है, ऑडिट में पच्चीस, एस एम पचास नंबर का है, पंद्रह में से लेटेस्ट से बारह, ठीक है, लॉ में तीस नंबर के आते हैं, लेटेस्ट से इसके अंदर भी पच्चीस, अकाउंट्स कॉस्टिंग में मैं मान के चल रहा हूँ थोड़े से टफ आ जाएंगे, मैं मान के चल रहा हूँ थोड़े से टफ आ जाएंगे, फिर भी बीस, बीस और बीस, जरा सबको ऐड कर लो बेटा, यानी आपको जो तीन सौ मार्क्स चाहिए उसमें से इतने नंबर साठ, और ये भी ऐड कर लो साठ और पचास एक सौ दस, एक सौ दस प्लस बारह कितना हो गया, कम ऑन, टोटल कितना बन रहा है, एक सौ बाईस नंबर आपके पास पड़े हुए हैं। बोल दो हाँ के ना, बोल दो।
इक्वेशन समझ में आ रही है? और अगर आप में से किसी को भी लग रहा है ना मास्टर ये कैसी कैसी बातें कर रहे हो आप, आप टैक्स पढ़ाओ ये मत बताओ, बेटा मेरी बात सुनो, मैं आपको एक, एक डायलॉग बोलता हूँ ध्यान से। Always begin with the end in mind, always begin with the end in mind. End से शुरुआत करें, एंड गोल है पास होना है, नंबर लाने 300 से ज़्यादा। आपको एक स्ट्रैटेजी तो बनानी पड़ेगी। आपको एमसीक्यूज में कम से कम 122 नंबर अब लेके आने हैं, और 122 से जितनी ऊपर ले जा सकते हो, जितनी ऊपर ले जा सकते हो 122 से, उतनी मौज है बेटा आपकी, उतनी मौज है, उतने नंबर आने के चांसेस बढ़ते जाएंगे। क्या बोलती पब्लिक? कम ऑन, यस और नो? Come on. अच्छा, अभी इसमें टैक्स के तो मैंने लगाई नहीं है, इसमें टैक्स को तो मैंने लगाई नहीं है। मान लो टैक्स के भी 20 और जोड़ देता हूँ, 20 टफ लग रहे हैं तो लो 18 जोड़ देता हूँ। आप ये देखो 122 प्लस 18, 140 नंबर आपके एमसीक्यूज में बन रहे हैं, सारे सब्जेक्ट के जोड़ के। मैंने टैक्स के लगाई नहीं थी पहले। कम ऑन, बोल दो हाँ कहना, कम ऑन, राइट। और यहाँ पे भी, यहाँ पे भी एक इसको करेक्ट कर लेते हैं, एफएम में थोड़े से कम कर देते हैं। मैं पूरी कैलकुलेशन दोबारा बना देता हूँ आपके लिए। एफएम में एक्चुअली 15 नंबर के आएंगे ना, तो इसमें भी लगा लो आप 10 के आसपास। अब आप कर लो टोटल, अब सही है। 20 प्लस 20 प्लस 20 प्लस 10, 50 ऊपर हो गए आपके। 25 प्लस 12 प्लस 18 प्लस 25, 80 नीचे हो गए आपके, वही 130। यानी आप देख रहे हो कि 130 मार्क्स आप प्लीज़ मिनिमम इतने स्कोर करोगे ही करोगे एमसीक्यूज के अंदर, आप पास हो रहे हो, पक्की बात। और 130 का मतलब क्या है बेटा? 130 डिवाइड बाय 180 is equal to कितना? 130 डिवाइड बाय 180 इंटू 100, यानी कि 72% मार्क्स आप लोग एमसीक्यू में स्कोर कर रहे हो, 72% मार्क्स, राइट। कम ऑन, बोल दो। और बाकी बचे हुए मार्क्स में से अब आपको अगर मैं एक मिनिमम, मिनिमम गारंटी वाली बात निकालूं तो 300 माइनस 130, 170 मार्क्स आपको और लेने हैं पास होने के लिए। बाकी बचे हुए सब्जेक्ट में से, यानी बाकी सत्तर, 70% में से आपको सिर्फ 170 लेके आने हैं। तो प्लीज़ बच्चों ये कैलकुलेशन डे वन से अपने माइंड में रखिए। आप लोग ब्लेस्ड हो कि आप लोग न्यू कोर्स के अंदर आए हो, इसलिए डे वन से अपने पास दिमाग लगा के रखो कि मेरे पास अकाउंट्स है, मेरे पास लॉ है, मेरे पास टैक्स है, ऑडिट है, उसके बाद कॉस्टिंग है और एफ एम एस एम है। और मेरी कोशिश रहेगी एमसीक्यूज में ये डे वन पे क्लैरिटी रखो अपने पास, हायर साइड पे और लोअर साइड पे, दोनों साइड पे रख के रखो, हायर साइड लोअर साइड। मैं कोशिश करूंगा भाई हायर साइड तो ये होनी चाहिए कि सब में आपके एमसीक्यू में 25-25 नंबर आ जाएं तो भाई साहब लॉटरी लग जाएगी। क्या बोलती पब्लिक? कम ऑन, सोच के देखो, सब में 25-25 नंबर आ गए, 25 इंटू छः यानी कि 150 नंबर आ गए। और लोअर साइड पे भी पकड़ लो तो सब में भाई साहब मिनिमम 20 20 20 20 भी अगर आप लेके आ जाते हैं 6 के 6 सब्जेक्ट में तो आपके पास 120 नंबर हो गए। और देखिए आप कमाल, 150 प्लस 120 divide by 2 on an average वही बात आ रही है, 135 नंबर के आसपास आप एमसीक्यू में ले आइए, लॉटरी लगने वाली है, पक्की बात है। और ये फर्स्ट टाइम हो रहा है इतिहास में, पहली बार ऐसा होगा कि icai के सारे पेपर्स में एक मिनिमम परसेंटेज के एमसीक्यूज आ रहे हैं। Let's appreciate institute for this, come on, yes और नो?
और अच्छी बात क्या है, जल्दी पास कर लो बेटा, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तुम्हें नहीं पता इंस्टीट्यूट एक दिन नोटिफिकेशन निकालें, डियर बच्चों बहुत पास हो रहे हो, है ना। तो प्लीज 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 आप इसका फायदा उठाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा। बताइए, ये क्लैरिटी है सबको? सबको क्लैरिटी है ये? आ जाइए। Now let's talk about tax. अब टैक्स के पेपर के अंदर का पैटर्न कैसे होने वाला है, टू बी वेरी ऑनेस्ट नहीं पता हमें भी कैसा होने वाला है, क्योंकि फर्स्ट टाइम होगा। बट एक बात पक्की है, थर्टी परसेंट एमसीक्यू, सेवेंटी परसेंट डिस्क्रिप्टिव। और हमारे पास यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव में क्या होगा, आपके पास Income Tax का पेपर अलग आता है, अभी तक जो होता था वो बता रहा हूँ, GST का पेपर अलग आता है, इसका जो क्वेश्चन वन होता है वो कंपलसरी होता है, इसका भी क्वेश्चन वन कंपलसरी होता है। और उसके बाद आपको चॉइस मिलेगी, दो क्वेश्चन दे रखे होंगे या तीन क्वेश्चन दे रखे होंगे, उसमें से एक छोड़ के आप बाकी कर सकते हैं, एक की चॉइस मिलती है। Is that clear? Come on come on. तो ये पैटर्न बेटा जैसे ही icai की तरफ से क्लैरिटी आएगी हम तब उसको डिस्कस कर लेंगे। क्या बोलती पब्लिक, बोल दो। नंबर ऑफ आवर्स कितने लगने वाले हैं, नंबर ऑफ आवर्स कितने लगने वाले हैं? तो देखिए Income Tax में मुझे ऐसा लगता है कि हम अप्रॉक्सीमेटली 150 आवर्स के आसपास जाएंगे, और GST में भी मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग 80 टू 90 आवर्स के आसपास जाने वाले हैं, राइट, 80 टू 90 आवर्स के आसपास जाने वाले हैं। बोल दो। अब 150 आवर्स दो घंटे की क्लास है, तो लगभग 75 के आसपास लेक्चर्स आप मान के चलो कि लगेंगे हमारे को। लेकिन इसकी रिवीजन वीडियो कितने में तैयार हो जाएगी, आप ये मान के चलो पूरे Income Tax की रिवीजन वीडियो 15 से 20 घंटे की बन जाएगी बहुत आराम से, right. On a higher side मैंने आपको बताया है 12 से 15 भी बन सकती है, 15 से 20 भी बन सकती है। और ऐसी GST की बेटा 10 से 12, 10 से 12 घंटे मैक्सिमम है, आपकी रिवीजन वीडियो पूरी तैयार हो जाएगी। Is that clear? Come on. Sir आपके पीछे से बर्तन बजने की आवाज, बर्तन कहाँ बज रहे हैं भाई? बर्तन मेरा ऑफिस है, किसको आ रही है भाई? एक बार प्लीज कंफर्म करो, आवाज में कुछ दिक्कत तो नहीं है? वॉइस इज क्लियर? हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखना, अब आ रही डिस्टर्बेंस? चलो कोई डिस्टर्बेंस नहीं, तुम ऐसे ऐसी मजे ले जा रहे हो पक्का ना? आ जाओ जी। हाँ जी, नेक्स्ट मुद्दे पे चलते हैं बच्चों। अब हम लोग अपने सिलेबस की बातचीत करते हैं कि हमारा सिलेबस जो है कैसा दिखता है, क्या करना है हमने, क्या नहीं करना है। तो मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिए बच्चों। मेरा पहला सवाल है कि भैया आप लोग टैक्स पढ़ने तो आ गए, ये टैक्स जो है वो होता क्या है? What do you mean by tax? क्या है टैक्स, क्यों है टैक्स? अभी मत बोलना लप्पू सा टैक्स है, मार्क्स इसमें आवे ना है। जल्दी बताओ क्या है टैक्स, क्या लगता है टैक्स?
जल्दी बोलिए चैट में। अगर आप लोग यहाँ पे बोलना चाहते हो तो रेज your hand, मैं आपको अनम्यूट कर दूंगा। हाँ, कमलजीत कह रहा है लगान, लगान है टैक्स, लगान कर, एक्सटॉर्शन ऑफ मनी, आहा हा क्या बात है, extortion of money, obligation, obligation of common individual, income of government. बहुत बढ़िया, बहुत सिंपल सी बात है जी, बहुत सिंपल सी बात है। गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट को देना है, गवर्नमेंट को करने होते हैं खर्चे। खर्चे किस पे बेटा? वेलफेयर के लिए खर्चे करने होते हैं, भलाई के लिए खर्चे करने होते हैं, आप लोगों की भलाई के लिए। कम ऑन, यस और नो, बोल दो हाँ या ना। अब गवर्नमेंट को करने खर्चे, तो बेटा खर्चे से पहले जो चीज़ होती है ना वो होती है रेवेन्यू। तो गवर्नमेंट को रेवेन्यू तो चाहिए, बोल दो हाँ कहना। और रेवेन्यू का एक सिंपल सा सोर्स है गवर्नमेंट का टैक्स। तो tax is nothing but the source of revenue for the government. Sir sir सरकार सिर्फ और सिर्फ जो है वो रेवेन्यू से ही, मतलब टैक्स से ही रेवेन्यू कमाती नहीं बेटा, सरकार और भी काम करती है, बिजनेस भी करती है कि नहीं करती गवर्नमेंट? कम ऑन, यस और नो, बोल दो हाँ कहना। बिल्कुल बिजनेस भी करती है, बहुत सारी गवर्नमेंट कंपनीज हैं उनसे पैसा कमाती है। और साथ साथ में आप लोग जब पैसा कमा रहे होते हो तो गवर्नमेंट कहती है अच्छा हमारे इलाके में रह के कमाई करोगे और हमें ही कुछ नहीं दोगे, हैं? तो बेटा गवर्नमेंट जो है ना चुलबुल पांडे है, और गवर्नमेंट आपसे कहती है कि जो तुम कमाओगे उसमें से एक हिस्सा मेरे पास आएगा, उसी को बोलते हैं हम लोग टैक्स। क्या बोलते हैं? टैक्स। और याद रखिए बच्चों, टैक्स का जो नेचर है ना वो है कंपलसरी। मेरे साथ वर्ड बोलें, क्या है जल्दी बोलें, कंपलसरी। इसका मतलब मोदी जी आपको ऑप्शन देते हैं, मित्रों मन करें तो टैक्स दे देना मित्रों, ना करें तो मत देना मित्रों। बताओ ऐसा होता है क्या? काश ऐसा होता, बट ऐसा होता ही तो नहीं है। हमें टैक्स देना ही पड़ेगा। It is a compulsory contribution towards the government revenue by people of a particular region. अब वो रीजन स्टेट हो सकता है, वो रीजन कंट्री हो सकता है, इवन वो रीजन आपका छोटा सा गांव या छोटी सी म्युनिसिपैलिटी भी हो सकती है। Is that clear to everyone? Come on बोल दीजिए। अच्छा जी, तो टैक्स नंबर वन, इधर देखिए, टैक्स सबसे पहली बात रेवेन्यू का सोर्स है, रेवेन्यू का सोर्स है। नंबर टू, टैक्स का नेचर कैसा है बेटा? कंपलसरी है, कंपलसरी। नंबर थ्री, टैक्स जो है वो कितने प्रकार का हो सकता है? इधर देखिए, टाइप ऑफ टैक्स, बहुत सिंपल सी बात है। टैक्स जो है वो दो प्रकार का हो सकता है, एक डायरेक्ट और दूसरा कौन सा? इनडायरेक्ट। सर डायरेक्ट टैक्स कौन सा होता है सर? जो इनडायरेक्ट नहीं होता। और इनडायरेक्ट कौन सा होता है सर? जो डायरेक्ट नहीं होता। तुम्हारा घर कहाँ है? मेरे घर के पास। मेरा घर कहाँ है? तुम्हारे घर के पास। दोनों का कहाँ है? आसपास।
दुष्टो सुनो मेरी बात, डायरेक्ट टैक्सेस वो टैक्सेस होते हैं जिसका बर्डन, भार उसी को उठाना पड़ता है जिसके ऊपर टैक्स लगते हैं, वो बर्डन को शिफ्ट नहीं कर सकता, किसी और से लेके नहीं दे सकता। इनडायरेक्ट टैक्सेस वो होते हैं जो पसंद है किसी और की, उसे चाहता कोई और है। जो पसंद है किसी और की, उसे चाहता कोई और है। मतलब इधर देखो, गवर्नमेंट ने मुझसे बोला कि अगर पढ़ाओगे उसके लिए फीस लोगे तो मुझे GST देना, मैंने आपसे लिया और गवर्नमेंट को दे दिया। बर्डन मेरा था, मैंने वो बर्डन आपके ऊपर क्या कर दिया, शिफ्ट। टैक्स मुझे देना था, मैंने आपसे कलेक्ट किया, सरकार को दे दिया। लेकिन बेटा Income Tax मैं ऐसा नहीं कर सकता, मेरी इनकम है, मुझे ही टैक्स देना पड़ेगा। तो डायरेक्ट टैक्सेस जिनका बर्डन शिफ्ट, कम ऑन, जिनका बर्डन शिफ्ट नहीं हो सकता। इनडायरेक्ट टैक्सेस जिनका बर्डन शिफ्ट हो सकता है। कम ऑन, कम ऑन। अच्छा इधर देखो, इधर देखो, और क्या, और क्या डिफरेंस है इनके बीच में, ध्यान से देखना बच्चों। डायरेक्ट टैक्सेस जो होते हैं वो जनरली लोगों पे, पर्सन्स पे लगते हैं। इनडायरेक्ट टैक्सेस जो हैं वो लगते हैं कमोडिटीज पे, गुड्स पे, सर्विसेज पे। तीसरा डिफरेंस, डायरेक्ट टैक्सेस जो है वो होते हैं बेटा progressive in nature. Sir ये प्रोग्रेसिव इन नेचर क्या होता है सर, बताना जरा। बहुत सिंपल है, मोदी जी आपसे, मुझसे और अंबानी जी से सेम टैक्स लेते होंगे क्या? आपसे, मुझसे और अंबानी जी से सेम टैक्स लेते होंगे क्या? नहीं बेटा नहीं। जैसे जिसकी जितनी ज्यादा इनकम होती है उसे उतना ज्यादा क्या देना पड़ता है, टैक्स। जैसे तुम लोग बताओ कितना टैक्स देते हो? अरे सर क्यों मजाक कर रहे हो सर, टैक्स के लिए इनकम चाहिए सर, अभी तो सर बिल्कुल हालत खराब चल रही है, है ना। तो आप देखिए आपकी इनकम नहीं है, आप टैक्स नहीं दे रहे। मेरी इनकम है, मैं टैक्स दे रहा हूं। अंबानी की बहुत ज्यादा इनकम है तो अंबानी बहुत ज्यादा टैक्स दे रहा है। आपको एक बात बता दूं मैं, इंडिया में जो टैक्स का हाईएस्ट रेट है वो अप टू 42.744% तक जाता है, यानी कि 100 रुपए की इनकम पे लगभग 43% कौन ले जाते हैं? मित्रों, हमारे देश में रह के कमाई कर रहे हो मित्रों, आओ हमें भी टैक्स दे के जाओ। यस, 42.74% तक टैक्स है इंडिया में Income Tax. अच्छा, तो डायरेक्ट टैक्सेस कैसे होते हैं? Progressive in nature. Indirect taxes कैसे होते हैं? Regressive in nature. सोचो, आप, मैं और अंबानी तीनों अपनी अपनी गर्लफ्रेंड को लेके, मतलब तुम अपनी गर्लफ्रेंड को लेके, मैं अपनी वाइफ को लेके और अंबानी जी अपनी वाइफ को लेके हम लोग मैकडॉनल्ड्स में गए। तो मैकडॉनल्ड्स वाले क्या बोलेंगे, अंबानी जी आपका जो आलू टिक्की बर्गर है वो है 60 रुपए का, लेकिन आपका टैक्स 2 करोड़ का है क्योंकि आप अंबानी हो, तो दो आपका 60 रुपए के बर्गर पे दो, दो करोड़ का टैक्स होगा। और मुझे बोलेंगे अरे भाई टीचर आदमी है, कहाँ पैसे कमाता होगा, 60 रुपए का बर्गर है, 10 रुपए का टैक्स दे दिया। और तुम्हें बोलेंगे है फ्री में ले जाओ, तुम बर्गर भी फ्री में ले जाओ। कैसा होगा? या हम सबसे बराबर GST कलेक्ट किया जाएगा? मुझे बताओ, क्या डिफरेंट GST कलेक्ट किया जाएगा या बराबर GST कलेक्ट किया जाएगा? जल्दी से बताओ चैट में एवरीवन। बराबर GST कलेक्ट किया जाएगा, इक्वल GST कलेक्ट किया जाएगा। I hope clear है मामला, बोल दो।
शाबाश शाबाश शाबाश। अब मेरी बात को सुने, यही है फर्क बेटा। डायरेक्ट टैक्सेस होते हैं प्रोग्रेसिव। प्रोग्रेसिव मतलब जैसे जैसे इनकम बढ़ती जाएगी वैसे वैसे मेरे साथ, वैसे वैसे मेरे साथ टैक्स भी, कम ऑन, वैसे वैसे टैक्स भी कम ऑन बढ़ता जाएगा। इनडायरेक्ट टैक्सेस होते हैं रिग्रेसिव। इनडायरेक्ट टैक्सेस होते हैं रिग्रेस नहीं, regressive, irrespective of the income. भैया टैक्स का लेवल क्या रहेगा? सेम रहेगा। और एक बात और बताऊं आपको, क्या देते समय दर्द होता होगा, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट? कौन सा टैक्स देते समय आपको दर्द होता होगा? ऐसे लगता हो, जल्दी बताओ। Very good very good very good very good very good. Direct tax देते समय बहुत दर्द होता है भाइयों, इनडायरेक्ट टैक्स तो पता ही नहीं चलता। आप ऑलमोस्ट आपके आसपास देखो जो भी चीज़ है, जैसे कि मैं देख पा रहा हूं इशप्रीत सिंह के हेडफोन्स हैं, या फिर आ, हमारे पास सिंटू भाई के भी हेडफोन्स हैं, पीछे वाइट बोर्ड लगा हुआ है, और जितनी भी चीज़ें आपके घरों में मुझे यहाँ से बैठ के नज़र आ रही हैं, वो पीछे पर्दा लगा हुआ मोहित के घर में, राइट, या मधुमी मधुरिमा के घर पे भी एक पंखा लगा हुआ है, इन सब पे आपने इनडायरेक्ट टैक्स पे किया है, बता दो हाँ के ना। इनडायरेक्ट टैक्स जन एक लेमैन क्या सोचता है कि भैया ये तो कॉस्ट का ही पार्ट है। हाँ जी, एक लेमैन क्या सोचता है, जल्दी बताओ, ये किसका पार्ट है? कॉस्ट का ही पार्ट है, और चुपचाप बेचारा दे के आ जाता है। आप कभी डेट पे गए हो, आपने मैडम के लिए जो है स्टारबक्स से भाई साहब कॉफ़ी खरीदी, कैसे कैसे आपने इधर उधर से पैसे जुगाड़े स्टारबक्स से कॉफ़ी पिलाने के लिए दीदी को, आपने वो कॉफ़ी खरीदी, आपको पता है उसमें भी इनडायरेक्ट टैक्स गया है। क्या बोलती public, come on. Indirect taxes देना पिंच नहीं करता किसी को भी। डायरेक्ट टैक्सेस भाई साहब जाता हुआ दिल में एकदम दर्द सा करके जाता है। Is that clear to everyone? Come on guys, जल्दी बताइए मुझे, बोलिए। शाबाश शाबाश शाबाश, आ जाओ। तो बेसिक ऑफ टैक्स में हमने क्या देखा कि भाई साहब हमारे टैक्सेस जो हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। कम ऑन एवरीवन, कौन बताएगा कितने प्रकार के होते हैं? डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, दो प्रकार के। डायरेक्ट टैक्सेस में अगर मैं बात करूं तो अगर मैं सबसे पहले बात करता हूं बर्डन की, बर्डन की, तो बर्डन जो है बेटा डायरेक्ट टैक्स में क्या किया जा सकता है? शिफ्ट नहीं किया जा सकता है। अच्छा स्क्रीन ले आऊं, हाँ जी, डायरेक्ट टैक्स में बर्डन जो है वो शिफ्ट नहीं किया जा सकता है। इनडायरेक्ट टैक्स में जो बर्डन है वो क्या किया जा सकता है? जल्दी बोल दीजिए, शिफ्ट किया जा सकता है। यानी मुझे टैक्स देना था लेकिन मैंने आपसे लेके जो है वो सरकार को दिया। अच्छा, दूसरी बात, डायरेक्ट टैक्सेस जो हैं वो कैसे होते हैं? प्रोग्रेसिव इन नेचर होते हैं। और इनडायरेक्ट टैक्सेस जो है वो कैसे होते हैं? कम ऑन टेल मी, जल्दी बोलिए, रिग्रेसिव इन नेचर होते हैं। डायरेक्ट टैक्सेस जो हैं वो लगते हैं पर्सन्स पे, और इनडायरेक्ट टैक्सेस जो है बेटा वो लगते हैं आपके गुड्स पे, आपके सर्विसेज पे। Okay, come on come on guys, बोलिए, क्लैरिटी है? क्लैरिटी है? अच्छा जी सर, ये टैक्सेस तो ठीक है, लेकिन मोदी जी की इतनी हिम्मत कि हमसे टैक्स ले रहे हैं। हम तो एक आजाद देश के अंदर जीते हैं ना, तो मोदी जी हमसे कैसे टैक्स ले सकते हैं? नहीं देने का मन है हमारा टैक्स। हाँ, सही है, सही है, सही है, सही है। देखो बेटा, मोदी जी के पास शक्तियां आई हैं, शक्तियां। सो मोदी जी के पास कौन सी शक्तियां आई हैं सर? अच्छा, एक बात मैं आपको बता दूं, मैं यहाँ पे भाई किसी भी नेताजी का नाम लेता हूँ, किसी का भी, चाहे वो मोदी जी हों, चाहे राहुल जी हों, चाहे अरविंद जी हों, चाहे किसी भी पार्टी के नेता हों, भाई मेरा किसी पार्टी से कोई एफिलिएशन नहीं है, ना ही मैं किसी पार्टी के लिए वोट मांग रहा हूँ। मैं अपने एग्जाम्पल्स के लिए, कहानियों के लिए, स्टोरी के लिए, एनर्जी के लिए ये सारी चीज़ें करता हूँ। प्लीज़ इसको अदरवाइज ना लें, मेरे अगेंस्ट यूट्यूब पे वीडियो ना बनाएं, देखिए कैसे इसने बोला मोदी जी का नाम, राइट। प्लीज़ ये मत करना भाई। यहाँ सिर्फ और सिर्फ आप देखेंगे मैं किसी को आपको वोट देने के लिए या वोट ना देने के लिए कुछ नहीं कह रहा हूँ, मैं सिर्फ अपनी स्टोरीज के लिए उनका यूज़ कर रहा हूँ। आइए, अब मोदी जी के पास कहाँ से आई पावर? तो बेटा हिंदुस्तान में जो है ना पावर आती है लॉ से, और लॉ को भी पावर देने की भाई साहब एक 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 जगह है, एक चीज़ है जहाँ से लॉ को पावर मिलती है, और वो है कॉन्स्टिट्यूशन से। बोलिए कहाँ से? कम ऑन टेल मी, जल्दी बताइए। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से। बताइए जी, कॉन्स्टिट्यूशन को अगर आप मेरी भाषा में पढ़ेंगे तो constitution is the mother of all the laws in India, all the laws. देखो इंडिया में कुछ भी हो रहा है ना, कुछ भी हो रहा है वो एज पर सर्टेन लॉ हो रहा है, और हर लॉ की, हर लॉ की जो बनाने की पावर है वो कहाँ से आई है बेटा? कॉन्स्टिट्यूशन से आई है। कॉन्स्टिट्यूशन हर लॉ की मदर है, यानी कि माई बाप है भाई साहब हर लॉ का हमारा constitution of India. Is that clear? बोलिए। अच्छा, अब इंडिया के बारे में एक बेसिक सी चीज़ मैं आपको और बता दूं। इंडिया में फेडरलिज्म फॉलो होता है। ये सर फेडरलिज्म है क्या? What do you mean by federalism sir? बेटा फेडरलिज्म का फेडरलिज्म का सिंपल सा मतलब है कि एक मिक्स्ड फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चलती है, मिक्स्ड फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। देखिए कुछ मत लिखिएगा अभी, सुनिएगा मेरी बातों को, प्लीज सुनिएगा। ये पीडीएफ आपको दे दूंगा मैं, राइट। अगर आप लिखने के लिए टाइम मांगेंगे वो भी दे दूंगा। मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपका समय वेस्ट नहीं करना चाहता क्लास में लिखवा लिखवा के। होता क्या है कि अगर मैं आपको सब कुछ लिखवाने लग जाऊं बेटा, आपको बहुत ध्यान सुनिएगा इस बात को, फॉर द टाइम बीइंग तो फीलिंग आएगी हाँ पढ़ाई कर रहा हूँ, पढ़ाई कर रहा हूँ, पढ़ाई कर रहा हूँ, लेकिन एक्चुअली मैं आप पढ़ाई नहीं कर रहे होंगे, आप सिर्फ और सिर्फ प्रिंटिंग कर रहे होंगे, प्रिंटिंग। क्लियर है? बोलिए जल्दी से, क्लियर है ये बात सबको? कम ऑन। तो इसलिए लिखने के पीछे इतनी दीवानगी होना मेरे हिसाब से ठीक नहीं है। चलें जी आगे चलें, आ जाओ मेरे साथ साथ जरा जुड़ना, ठीक है। अब तो कोई डिस्टर्बेंस तो नहीं आई ना वॉइस में बिल्कुल भी? पक्का? चलो ग्रेट, आ जाओ जी। इंडिया जो है वो फेडरलिज्म फॉलो करता है। फेडरलिज्म का सिंपल सा मतलब है कि कंपाउंड या फिर मिक्स्ड फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चलती है। यहाँ पे मिक्स्ड फॉर्म का मेरे से क्या मतलब है बेटा? इंडिया में आप देखेंगे कि आपको दो लेवल पे गवर्नमेंट दिखेगी, एक सेंट्रल लेवल पे और एक स्टेट लेवल पे।
एक सेंट्रल लेवल पे और एक स्टेट लेवल पे, एक लोकल लेवल पे भी गवर्नमेंट होती है, जिसे आप लोगों ने शायद म्युनिसिपैलिटी के नाम से सुना हो। कभी सुना म्युनिसिपैलिटी? म्युनिसिपैलिटी तो वो भी एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट होती है, वो स्टेट के अंदर होती है। अच्छा, सेंट्रल लेवल और स्टेट लेवल, और हर लेवल पे हमने क्या किया, कुछ ऑर्गन्स बनाए। आपने बचपन में अगर हिस्ट्री सिविक्स पढ़ी है तो आपको अभी ऑर्गन्स के नाम याद आएंगे। लेजिस्लेटिव ऑर्गन याद आ रहा है? Legislative organ, executive organ, legislative, executive, और एक और था क्या, जुडिशरी। बताइए ये बातें आपने सुनी हुई है कि नहीं सुनी हुई है? कम ऑन, यस और no. So India federalism follow करता है। फेडरलिज्म बोले तो mixed form of government follow करता है। मिक्स्ड फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में हमारे पास यहाँ पे दो मेन लेवल चलते हैं गवर्नेंस के, और हमारे पास दोनों लेवल पे क्या है, तीन तीन ऑर्गन्स बने हुए हैं, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी। लेजिस्लेटिव का काम क्या होता है बच्चों? लेजिस्लेटिव जो है वो लॉ को बनाता है, it makes the law. Executive उस लॉ को इंप्लीमेंट करता है, राइट right? और जुडिशरी जो है उस लॉ को इंटरप्रेट करता है, इंटरप्रेट करता है, यानी कि लॉ में अगर कोई कंफ्यूजन आती है, जब कुछ केसेस होते हैं तो उसकी इंटरप्रिटेशन जुडिशरी करती है। लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, क्लैरिटी है? कम ऑन, यस और नो, बोल दो। अच्छा ये बताओ गवर्नमेंट कहां पे आती है? गवर्नमेंट क्या है? लेजिस्लेटिव है, एग्जीक्यूटिव है, जुडिशरी है। गवर्नमेंट क्या है मुझे जल्दी बताएं। लेजिस्लेटिव है, एग्जीक्यूटिव है, जुडिशरी है। Come on everyone tell me जल्दी से, मैं पढ़ रहा हूं आप लोगों के लिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही गलत गलत जवाब दे रहे हो तुम लोग, बहुत ही गलत गलत। दे दो, दे दो चाहिए। हाँ जी, तो इसका सही जवाब है कि गवर्नमेंट जो है ना वो आती है बेटा एग्जीक्यूटिव लेवल पे। बोलिए कौन से लेवल पे? एग्जीक्यूटिव लेवल पे। सर फिर लेजिस्लेटिव लेवल पे कौन होता है? अभी बताएंगे बेटा, चिंता मत करो। इधर देखो, इधर देखो। तो अगर मैं बात करता हूं कि हमारे पास दो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चलती है, सेंट्रल और स्टेट, दो लेवल ऑफ गवर्नेंस होते हैं सेंट्रल और स्टेट। तो बेटा तीनों, दोनों में ही तीन ऑर्गन होते हैं, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी। सेंट्रल का लेजिस्लेटिव पता है क्या है? आपका पार्लियामेंट। नाम सुना है आपने पार्लियामेंट का? कम ऑन, यस और नो। पार्लियामेंट में लॉ बनता है, पार्लियामेंट में होती है लोकसभा, राज्यसभा, वो लॉ बनाती है। राहुल गांधी भी पार्लियामेंट में बैठता है। अच्छा स्टेट पे क्या होता है? चलो बताओ स्टेट पे क्या होता है, कौन बताएगा? स्टेट में लेजिस्लेटिव ऑर्गन का नाम क्या होता है, कौन बताएगा? चलो चेक करूं मैं तुम्हारी पुरानी जानकारियां, जल्दी से मुझे बताओ। Very good, very good, very good. State legislative assembly होती है बेटा। यहां पे क्या होता है? State legislative assembly. क्लैरिटी है? जल्दी बोलो, क्लैरिटी है?
अच्छा, एग्जीक्यूटिव में यहाँ पे आती है सेंट्रल गवर्नमेंट, यहाँ पे आती है स्टेट गवर्नमेंट। जुडिशरी में यहाँ पे भी कोर्ट आ गए हमारे पास और यहाँ पे भी हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट तरह के कोर्ट्स आते हैं। अब मुझे बताओ मोदी जी कहाँ हैं? सेंट्रल में मोदी जी कहाँ हैं बेटा? मोदी जी कहाँ हैं? बीजेपी गवर्नमेंट, कम ऑन, ये रही बीजेपी गवर्नमेंट। तो केंद्र सरकार जब हम बोलते हैं, हम सेंट्रल गवर्नमेंट बोल रहे होते हैं, यानी एग्जीक्यूटिव ऑर्गन की बात हो रही होती है। Is that clear? Come on everyone, बोलिए। अच्छा, यहाँ पे स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में क्या चलता है बेटा? स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में जैसे हमारे पास सेंट्रल में पार्लियामेंट में हमारे पास मैंने आपको बताया लोकसभा, लोकसभा और राज्यसभा होती है, वैसे ही स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में आपको विधानसभा और विधान परिषद दिखती है। कम ऑन, कम ऑन, बोलिए, क्लैरिटी है? जल्दी बोलो। ओके, तो मेरी बात को बहुत ध्यान सुनिए बेटा। हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन पे चर्चा क्यों कर रहे हैं मैं आपको ये भी बताऊंगा, बट इस बात को आप ऐसे समझिए कि हमारे पास इंडिया में कोई भी काम होता है तो वो लॉ के हिसाब से होना चाहिए। इवन टैक्स भी कलेक्ट हो रहा है तो लॉ के हिसाब से होना चाहिए। लेकिन लॉ के लिए भी क्या चाहिए? पावर। और वो पावर कहाँ से आती है बेटा? कॉन्स्टिट्यूशन से। Is that clear? Is that clear to everyone? अच्छा, अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिए। Why we need law? कभी आपने घर बैठ के सोचा है कि कानून चाहिए ही क्यों? वाई? क्या करेंगे कानून का? और भी गम है जमाने में मोहब्बत के सिवा, कानून की क्या जरूरत है बताओ। तो कानून क्यों चाहिए अभी बताते हैं आपको, पहले आप लोग गेस करो। To solve the disputes, very good, solve the disputes. सबसे पहला काम पता है क्या है कानून का? यूनिफॉर्मिटी लेके आना। What is uniformity? कि भाई सिमिलर चीज़ें सिमिलर मैनर में हैंडल की जाए, इक्वालिटी लेके आना, यूनिफॉर्मिटी लेके आना। और क्या काम है? एक्टिविटीज़ को मैनेज करना, जैसे ट्रेड एंड कॉमर्स को मैनेज करना, राइट। और क्या काम है? ऑब्वियसली पीस एंड हार्मनी बनाए रखना, नहीं तो इंसान इंसान को ही मार के ख़त्म करने में आजकल कोई कमी छोड़ नहीं रहा है किसी भी प्रकार की। तो uniformity, management of trade and commerce and other activities and ensure peace and harmony. Is that clear? Is that clear? अच्छा, अब हमें लॉ के बारे में बहुत सारी चीज़ें पता चलती जा रही हैं। हमें लॉ क्यों चाहिए पता चल गया। लॉ कौन सा ऑर्गन बनाता है? लेजिस्लेटिव ऑर्गन बनाता है। कम ऑन, कौन सा ऑर्गन बनाता है? लेजिस्लेटिव ऑर्गन बनाता है, ये भी पता चल गया। लॉ कैसे बनता है? सोचो, क्या लगता है मिनिस्टर खाली बैठे रहते होंगे, आओ मिलो सीलो सालो, हैं चलो खाली बैठे हो लॉ बना लो, ऐसा कुछ होता होगा क्या? या मोदी जी व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज करते होंगे, मित्रों आ जाओ मित्रों, खाली बैठे हैं मित्रों, कोई लॉ बना लेते हैं।
सुनिए मेरी बात बेटा, लॉ की जो जेनेसिस है ना, लॉ वेरी गुड, लॉ की जो जेनेसिस है ना वो है प्रॉब्लम। अनीता, आपको मिलता है 101 यूपीआई प्राइज। तो आप मुझे अपना यूपीआई, अभी मैं आपको एक नंबर बताऊंगा उस पर भेजेंगे और आपको 101 रुपये मिलेंगे यूपीआई में। हमारी क्लास में ऐसे यूपीआई के प्राइजेस आपको मिलते रहेंगे, उसके लिए आपको क्लास में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। तो अनीता ने बहुत सही आंसर दिया था। इधर देखिए, कोई भी लॉ बनता है ना बेटा, उसके अंदर छुपी होती है एक प्रॉब्लम। पहले आती है प्रॉब्लम, फिर उस प्रॉब्लम पे डिस्कशंस होते हैं, ड्राफ्ट्स बनते हैं कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम लॉ से कैसे निकाल सकते हैं। Is that clear? Come on come on. फिर जाके वाइट पेपर निकलता है। वाइट पेपर मतलब कि ओके ये एक फाइनल ड्राफ्ट ड्राफ्ट टाइप है। फिर उससे बिल बनता है, बिल जो सुपर फाइनल ड्राफ्ट होता है, फिर वो लोकसभा में जाता है, उसमें वोटिंग होती है, फिर राज्यसभा में जाता है, उसमें वोटिंग होती है, और फिर देश के जो प्रेसिडेंट होते हैं या होती हैं वो फिर उसको अपनी अप्रूवल देती हैं, उस पर साइन करती है, और फिर जाके लॉ नोटिफाई कराया जाता है कि देखो जी ये लोकसभा से पास हो गया है, राज्यसभा से पास हो गया है, प्रेसिडेंट ने साइन कर दिए हैं और अब ये नोटिफाई किया जा रहा है। Is that clear? बोलिए। बहुत ही बढ़िया। सर जब स्टेट लेवल पे लॉ बनता होगा तो क्या होता होगा? बेटा फिर वही बात, बिल बनेगा, बिल बनने के बाद बस अब विधानसभा जाएगा, विधान परिषद जाएगा और फिर गवर्नर का अप्रूवल लगेगा। Is that clear? Is that clear? Come on. आपके एग्जाम के काम का नहीं है, लेकिन कई कई स्टेट्स ऐसी हैं जहाँ पे विधानसभा और विधान परिषद दोनों नहीं होते। वो आपने अब थोड़ा सा गूगल करना है, देखना है, समझना है ये कौन सी स्टेट है ऐसी जहाँ पे विधान परिषद, विधानसभा और विधान परिषद दोनों नहीं होते हैं। एनीवेज, इधर सुनिए, क्या आपको लॉ बनाने का पूरा का पूरा प्रोसेस, एक आइडिया, बेसिक आइडिया लग गया आपको? लॉ क्या है? रूल्स एंड रेगुलेशन। क्यों चाहिए? Uniformity, activity management and peace and harmony के लिए। कौन बनाता है? लेजिस्लेटिव ऑर्गन बनाता है। कैसे बनाता है? बिल बनेगा, बिल बन के कहाँ जाएगा? लोकसभा, राज्यसभा, फिर प्रेसिडेंट, और फिर वो नोटिफाई कराया जाएगा ऑफिशियल गैजेट में, फिर जाके वो क्या बन जाएगा? आपका लॉ बन जाएगा, एनफोर्स हो जाएगा, फिर उसको सबको बाउंड हो जाएंगे फॉलो करने के लिए। Is that clear? Come on बोलिए। अब सवाल है, अब सवाल है कि सर, सर ये बताओ कि लॉ बनाने की भी पावर कैसे आ गई? ठीक है लेजिस्लेटिव ऑर्गन के पास है, लेकिन कहीं लिखा तो होगा ना कि लेजिस्लेटिव ऑर्गन के पास पावर है। बिल्कुल लिखा है बेटा। कहाँ लिखा है जरा ध्यान से सुनिए। Constitution of India, constitution of India का एक आर्टिकल है, एक आर्टिकल है, आर्टिकल नंबर 245। सॉरी, आर्टिकल वार्टिकल क्या होते हैं जरा हमें बताओ। हाँ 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 हाँ, मैं आपको एक काम करता हूँ ना, मैं आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया दिखा दूं पूरा का पूरा। क्या बोलती पब्लिक, देखना चाहेंगे? बिल्कुल सर, ले चलते हैं आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया दिखाने के लिए। ये लो जी, ये लो, इंडियन एक्ट्स में आ गए हम लोग, एक्ट्स में आ गए हम लोग, and let me search consti Constitution of India 1950। बहुत ही बढ़िया। आइए आपको मैं ले चलता हूं, इधर देखिएगा प्लीज स्क्रीन पे मेरे साथ, आप लोग भी दिख रहे हैं, से हाय, ये चलो जी। तो आप सब लोग हैं यहाँ पे, आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया भी यहाँ पे दिखाने की मैं कोशिश करता हूँ। थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूँ। ये देखिए, ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है। यहाँ पे सबसे पहले आपको आर्टिकल दिख रहा है, article 1, article 2, article 2A। Article is like जैसे हमारे एक्ट में आप लोग सेक्शन सेक्शन पढ़ते जाते हो ना, वैसे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल है, इतना ही समझ लीजिए, बहुत है आपके लिए, राइट। तो ये आर्टिकल्स हैं बहुत सारे, भर भर के आर्टिकल्स हैं। और कॉन्स्टिट्यूशन के एंड में जब आप जाएंगे तो आपको स्केड्यूल लगे हुए मिलेंगे, first schedule, second schedule, third schedule, fourth schedule. इनमें कुछ कुछ चीज़ों की लिस्ट दे रखी है। मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा कि लिस्ट क्या है, कैसे काम करती है, क्या है क्या नहीं है। अभी के लिए मैं आपके साथ जो है वो चलता हूँ आर्टिकल नंबर 245 देखने के लिए, जो मुझे आपको दिखाना है। आर्टिकल नंबर 200 एंड कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, ये रहा 243, 243, 243, 245, ये लीजिए। ये है आपका आर्टिकल नंबर 245। इस आर्टिकल से ही पावर मिलती है, इस आर्टिकल से ही पावर मिलती है किसको? देखो, extent of law made by parliament and legislature of state. यही वो आर्टिकल है जो पावर दे रहा है पार्लियामेंट को और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को लॉ बनाने की। Come on come on come on. यानी आप कोई भी लॉ देखते हो अपने आसपास, एक्स वाई जी कोई सा भी लॉ हो, उसको बनाने की, वो लॉ बनाने की पावर, लॉ फिर आगे पावर देगा, लेकिन वो लॉ बनाने की पावर कहां से आई है मुझे बताइए। वो लॉ बनाने की पावर आ रही है कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 245 से। क्या बोल रहे हैं, एक बार ये आर्टिकल रीड करा रहा हूं, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी subject to the provision of this constitution parliament may make law for the whole or any part of the territory of India. यानी पार्लियामेंट लॉ बना सकता है कहां के लिए? फॉर the whole or any part of territory of India, and legislature of state may make law for the whole or any part of the state. यानी पार्लियामेंट लॉ बनाएगा पूरी इंडिया के लिए, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली लॉ बनाएगी, कम ऑन टेल मी, जल्दी बता दीजिए। स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली लॉ बनाएगी सिर्फ और सिर्फ एक पर्टिकुलर स्टेट के लिए। कम ऑन गाइस, बताइए मुझे, क्लैरिटी बताइए है इस पे? बहुत ही बढ़िया, आ जाओ जी आ जाओ, चर्चा करते हैं। अच्छा मैं आपको एक बात और भी बताऊं, इधर देखो, अब सोचो घर में दो भाई हैं, एक टीवी है और एक रिमोट है, अब क्या होगा बताओ मुझे, अब क्या होगा समझाओ मुझे। अनीता कह रही डिस्प्यूट होगा, देखो मतलब सीए की लैंग्वेज देख रहे हो, डिस्प्यूट होगा, डिस्प्यूट। बेटा घर पे डिस्प्यूट नहीं होता, घर पे होती है लड़ाई।
तो अनीता ने बड़े प्यार से लिखा डिस्प्यूट होगा। देखो दक्ष ने सही लिखा, कह रहे दंगा होगा, दंगा दंगा होगा अब तो। हाँ अब मेरी बात को सुनिए। हाँ अब ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब, अब अनीता कह रही सर छोड़ो डिस्प्यूट, कलेश होगा, कलेश। हाँ तो सुनो मेरी बात भाई, अब कलेश होने वाला है। इधर देखो सर, ध्यान से सुनना एवरीवन। अब लड़ेंगे दोनों भाई, और यहाँ भी सिचुएशन कुछ वैसी ही हो गई है। लॉ बनाने की पावर मैंने क्या किया, सेंटर को भी दे दी और स्टेट को भी दे दी। ऐसा ही हुआ ना, पार्लियामेंट को भी दे दी और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को भी दे दी। और हमने बोल दिया कि भैया पार्लियामेंट जो लॉ बनाएगा वो तो पूरे देश पे एप्लीकेबल होगा। स्टेट वाले बैठ के सोच रहे हैं हम्म अच्छा ठीक है, मतलब पूरे देश में तो हम भी आ गए ना। मतलब हरियाणा गवर्नमेंट क्या, पंजाब गवर्नमेंट क्या बैठ के सोच रही होगी, पूरे देश पे लॉ बना सकता है, यानी कि भाई साहब फिर तो हम भी आ गए पूरे देश में। तो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले हमारे जो फोर फादर्स हैं उनको पता था कि ये झगड़ेंगे, वो पहले से ही इस रायते को समेट के गए हैं। कैसे? आर्टिकल 245 के बाद उन्होंने एक और आर्टिकल डाला 246, और आर्टिकल 246 में इन्होंने इस पावर को कर दिया डिवाइड कि सुनो इधर आओ, इधर आओ पार्लियामेंट वालों, तुम उन्हीं मैटर्स पे लॉ बना सकते हो जो कॉन्स्टिट्यूशन के सेवेंथ शेड्यूल के लिस्ट वन में लिखे हुए हैं। अब स्टेट वाले दूर खड़े होकर देख रहे हैं, हमें तो बुलाया नहीं, हमें तो बुलाया नहीं। फिर स्टेट वाले बोला इधर आओ, हाँ जी बताओ, तुम उन्हीं मैटर्स पे लॉ बना सकते हो जो कॉन्स्टिट्यूशन के सेवेंथ शेड्यूल के लिस्ट नंबर टू में लिखे हुए हैं। आप देखिए 245 ने पावर दी, कम ऑन, 245 ने पावर दी और 246 ने उस पावर को डिवाइड कर दिया। Is that clear? Come on guys, जल्दी बोलिए, जल्दी बोलिए, बात क्लियर है? 245 gave the power to make the law, 246 divided the power to make the law, 246 simply stated that Parliament can make law on the matters which are enumerated in list number 1 of 7th schedule of Constitution. State Legislative Assembly can make law on, on items which are enumerated in list number 2 of 7th schedule. हमारे पास 7th schedule में है क्या? हमारे पास 7th schedule of Constitution में तीन लिस्ट दे रखी है मित्रों, union list, state list, concurrent list. Union list, state list, concurrent list. बोल लो एक बार मेरे साथ, दही जमा के मत बैठो, बोलो। Union list, state list, concurrent list. Union list is list 1, union मतलब पार्लियामेंट लॉ बना सकता है। स्टेट लिस्ट is list 2, मतलब स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली लॉ बना सकती है। कॉन्करेंट लिस्ट मतलब दोनों लॉ बना सकते हैं। सर फिर से लफड़ा होगा, दोनों लॉ बना सकते हैं। नहीं भाई, जो कॉन्करेंट लिस्ट वाले मैटर है ना, मैं आपको अंदर की बात बता रहा हूँ, लॉ दोनों बना सकते हैं, लेकिन अपर हैंड पार्लियामेंट का रहता है। अपर हैंड किसका रहता है? कमाउंट में जल्दी बताइए, पार्लियामेंट का। अब मैं आपको इसके एग्जाम्पल देता हूं, इधर देखो, यूनियन लिस्ट की बात करते हैं मित्रों, यूनियन लिस्ट की, union list, union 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 union, यानी ऐसे मैटर्स जिन पे पार्लियामेंट लॉ बनाएगा। और पार्लियामेंट जब लॉ बनाएगा तो कहां पे एप्लीकेबल होगा? एक स्टेट पे या पूरे देश पे? एक स्टेट पे या पूरे देश पे? Come on everyone in the chat box.
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पूरे के पूरे देश पे जो है एप्लीकेबल होने वाला है। अनीता, दीप, राज, अली अब्बास, हरीश, बहुत ही बढ़िया, प्रियंका, सुमित, सना, इशप्रीत, इश्तप्रीत, नवीन, क्या बात है, वेरी गुड। अब मेरी बात को सुनिए जरा ध्यान से। सर एग्जाम्पल देना बेटा, पूरे देश की मिलिट्री एक ही है, डिफेंस वाले हमारी, ऐसा तो नहीं कि हरियाणा की एयरफोर्स अलग चल रही है जी, पंजाब वालों की नेवी अलग है, पंजाब वालों ने नेवी बना रखी है जमीन जमीन पे चलने वाली। क्या लगता है आपको ऐसा है? स्टेट वाइज आर्म फोर्सेज है हमारी। Come on, tell me, tell me, tell me. Answer is no. तो आपको क्या लगता है डिफेंस कहाँ पे होगा बेटा? लिस्ट वन में होगा, लिस्ट टू में होगा, लिस्ट थ्री में होगा? डिफेंस कहाँ पे होगा? डिफेंस कहाँ पे होगा? अपने आप बताओ, सोचो सोचो सोचो, माइंड को चलाना है। बहुत बढ़िया, लिस्ट वन के अंदर है बेटा, लिस्ट वन के अंदर है, यूनियन लिस्ट। अच्छा, आपने सिंघम देखी है, दबंग देखी है? बोलो हाँ कहना। सिंघम और दबंग, दबंग में सलमान खान होता है कहाँ पे बेटा? यूपी में। सिंघम में अजय देवगन कहाँ पे होता है? If I am not wrong Maharashtra या गोवा में। महाराष्ट्र में भी होता है और गोवा में भी होता है। एक एक में शायद गोवा में, एक में महाराष्ट्र में, if I am not wrong, right. क्या दोनों को, दोनों की ड्रेस सेम होती है कि अलग अलग होती है? अलग अलग होती है। दोनों को गाड़ी भी अलग अलग मिलती है। यहां पे चुलबुल पांडे घूम रहे होते हैं बुलेरो के अंदर, और वहां पे अजय देवगन को मिली होती है स्कॉर्पियो। हाँ के ना? कम ऑन, यस और नो, बोल दो यस और नो। क्यों? आप अगर वैसे भी कभी एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रैवल करेंगे, you will realise कि पुलिस की ड्रेस अलग है, पुलिस को गाड़ियां अलग मिली हुई है। Are you getting my point? मैं क्या कहना चाह रहा हूं? ये पुलिस बेटा स्टेट सब्जेक्ट होगा या यूनियन लिस्ट वाला सब्जेक्ट होगा? Come on everyone, come on everyone, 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 very good, शाबाश, सीख रहे हो तुम तो, पहली क्लास में सीखना शुरू कर दिया है। ये होगा बेटा हमारे लिए सेकंड लिस्ट के अंदर। सर हमें ना एक बार ना आप ना प्लीज़ दिखाओ ना सर, ये लिस्ट प्लीज़ दिखाओ, हमें ना अच्छा लगेगा। हाँ बेटा अभी दिखाता, चिंता क्यों कर रहे हो तुम, मैं हूँ ना, मैं हूँ ना बेटा, आ जाओ, दिखाने की कोशिश करता हूँ तुम लोगों को। ये लो, हाँ थोड़ा सा इसको जूम आउट कम कर दें भाई। ये कहाँ गई, कहाँ गई, कहाँ गई, कहाँ गई, कहाँ गई, ये लो, ये आ गया आपका कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। मैं यहाँ से निकालता हूँ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया 1950, ठीक है। और इसमें आर्टिकल 245, 246 देख लिया हमने। हम चलते हैं बच्चों सेवेंथ स्केड्यूल में। कहाँ पे चलेंगे हम लोग अब? सेवेंथ स्केड्यूल में। ये लो, सेवेंथ स्केड्यूल जैसे ही आपने खुलता हुआ देखा तो आपको सेवेंथ स्केड्यूल में क्या दिखाई दे रहा है? देखो सेवेंथ स्केड्यूल का रेफरेंस में क्या लिखा है? आर्टिकल 246। समझ गए 246 क्यों लिखा है? क्योंकि 246 ने पावर डिवाइड करी थी। फिर लिस्ट वन आ रही है और लिस्ट वन पे क्या लिखा है? कम ऑन रीड करो, रीड करो। लिस्ट वन पे क्या लिखा है बेटा? यूनियन लिस्ट। और यूनियन लिस्ट का एंट्री नंबर वन देखो किससे डील करती है? Defence of India.
Come on, come on, atomic energy, atomic energy mineral resources necessary for its production. सोच के देखिए, यानी कि भाई साहब स्टेट गवर्नमेंट नहीं बोल सकती चल यार एक न्यूक्लियर व्यूक्लियर बम बम बना लेते हैं यार, बड़े दिन हो गए कुछ न्यूक्लियर व्यूक्लियर बम नहीं बनाया, वो बना भी नहीं सकती भाई। हेलो, क्लैरिटी है? क्लैरिटी है? आपने ये ज़रूर सुना होगा कि इंडिया ने न्यूक्लियर बम का जो है वो निरीक्षण या फिर वो क्या किया, टेस्ट किया, लेकिन आपने कभी ये सुना है आज पंजाब वालों ने न्यूक्लियर बम का टेस्ट किया और उसके बाद खाए छोले भटूरे? नहीं भाई। कम ऑन, कम ऑन, आ जाओ। तो प्लीज़ इस बात को आपने ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पे कितनी, ये जो है ना बेटा, ये जो नंबर लिख के आ रहे हैं इन्हें हम बोलते हैं एंट्रीज। इन्हें हम क्या बोलते हैं? Come on tell me, entries. तो लिस्ट वन में अगर आप देखेंगे, ये हमारी लिस्ट वन चल रही है, लिस्ट वन में एक एंट्री पढ़ के देखिए जरा, एक लिस्ट वन में एंट्री पढ़ के देखिए, taxes on income other than agriculture income. अच्छा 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 अच्छा, taxes on income other than agriculture income list one में आता है, यानी कि Income Tax लिस्ट वन में आता है, यानी कि Income Tax पे लॉ कौन बनाएगा, कौन बनाएगा, जल्दी बोलो। Income tax, very good दक्ष, शाबाश, बहुत बढ़िया। यूनियन, सेंट्रल गवर्नमेंट मत बोलो, पाप चढ़ेगा, पार्लियामेंट बोलो मोनिशा बेटा, पार्लियामेंट बोलो, come on, parliament will make the law. Clarity है सबको? थम्स अप दे दो अगर समझ आ रहा है यहाँ तक तो जल्दी से, राइट। तो फिर से मैं बोलता हूँ भाई कि यहाँ पे पार्लियामेंट के पास पावर आ गई है टैक्स ऑन इनकम की। और याद रखो क्या लिखा है, अदर देन एग्रीकल्चर इनकम। अब आपके मन में क्या चल रहा है, ये सही है सर, यानी एग्रीकल्चर इनकम पे लॉ ही नहीं बन सकता, टैक्स ही नहीं लग सकता। ओ बल्ले बल्ले मज़ा आ गया। नहीं बेटा, स्टेट लिस्ट में लिखा हुआ है, स्टेट लिस्ट में एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगाने की पावर दे रखी है। यानी, यानी अगर एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगाना है तो बेटा कौन लगा सकता है, पार्लियामेंट या state legislative assembly? State legislative assembly. Sir वो भी आप हमें दिखाओगे क्या? हाँ दिखाता हूँ, पहले ज़रा इधर देखो। ये हमारी लिस्ट वन जो है एंट्री नंबर 97 पे खत्म हो गई और इसके बाद लिस्ट टू शुरू हो रही है। लिस्ट टू का टाइटल देखिए क्या लिखा है एवरीवन, क्या लिखा है जल्दी बताइए। स्टेट लिस्ट, साथ में हो। अब ये स्टेट लिस्ट में अगर आप देखेंगे तो इसकी एंट्री नंबर अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो एंट्री नंबर आप लोग देखें 46 पे आपको लिखा हुआ मिलेगा टैक्सेस ऑन एग्रीकल्चर इनकम। बस आप लोग किसान बन ही गए थे जैसे ही आपने एंट्री नंबर 82 पढ़ी, लेकिन 46 तक आते आते सपना टूट गया। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं यहाँ पे मित्रों, दोस्तों, भाइयों, बहनों, कि एग्रीकल्चर इनकम पे ऑल दो स्टेट के पास पावर है, लेकिन आज भी एग्रीकल्चर इनकम पे कोई भी टैक्स नहीं है। लेकिन आपको लगता है कि ये गवर्नमेंट किसी भी तरीके से एग्रीकल्चर इनकम करने वालों को छोड़ना चाहती होगी या उनसे कुछ टैक्स लेना चाहती होगी, कुछ तो टैक्स लेना चाहती होगी, क्या लगता है आपको?
आंसर इज यस, और लेती भी है। इन्होंने एक नायाब तरीका निकाल रखा है, उस तरीके का नाम अभी बता रहा हूं, पढ़ाऊंगा बहुत बाद में। उस तरीके का नाम है पार्शियल इंटीग्रेशन। अब आधे बच्चे बेहोश हैं, ये तो मैथ्स में नहीं होता था पार्शियल इंटीग्रेशन। भाई Income Tax के अंदर भी है, और ये वो तरीका है जिससे ना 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 करते हुए भी एग्रीकल्चर इनकम पे कुछ तो टैक्स हम लोग इकट्ठा कर ही लेते हैं। ओके, तो इसको हम पढ़ेंगे, बिल्कुल एंड वाले चैप्टर में आएगा partial integration of agriculture income, तब देख लेंगे इसको। अभी का मुद्दा, अभी का मुद्दा क्या है? अभी का मुद्दा आपको थोड़ा बहुत कॉन्स्टिट्यूशन की बनावट समझ में आ रही है कि कॉन्स्टिट्यूशन है, 245 ने पावर दी है लॉ बनाने की, 246 ने उसे डिवाइड कर दिया है, डिवाइड उसने सेवन स्केड्यूल में जाके किया है, सेवन स्केड्यूल में हमारे पास दो लिस्ट हैं, लिस्ट वन, लिस्ट टू, तीसरी भी है list three. Come on come on. अच्छा सर लिस्ट थ्री का एक एग्जाम्पल देना। लिस्ट थ्री का पढ़ाई लिखाई, एजुकेशन, आपने जरूर देखा होगा ना, ये स्टेट बोर्ड वाले लड़के, ये सेंट्रल बोर्ड सीबीएसई वाले लड़के, ऐसा होता है कि नहीं होता है? ये स्टेट बोर्ड वाले स्कूल में पढ़ता है, ये सीबीएसई वाले स्कूल में पढ़ता है। कम ऑन, यस और नो बोलिए। तो बेटा वो कैसे एग्जिस्ट कर रहे होते हैं? भैया हमारे पास लिस्ट थ्री में जो है आपका एजुकेशन वाला मुद्दा यहाँ पे डला हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। मैं आपको ले चलता हूँ इस समय लिस्ट थ्री पे, जिसे हम लोग कॉन्करेंट लिस्ट बनाते बुलाते हैं। मैरिज एंड डाइवोर्स, ओहो, bankruptcy, insolvency, evidence and oath, और ये सारी चीज़ें आप देखेंगे इसके अंदर आ रही हैं। अच्छी बात यह है कि देखिए यहाँ पे देखिए एजुकेशन, अच्छी बात यह है कि लिस्ट थ्री में कोई टैक्सेस नहीं है और इसलिए लिस्ट थ्री हमारे लिए रेलेवेंट भी नहीं है। हमारी ज़्यादातर जो चर्चा होगी वो लिस्ट वन से ही होने वाली है। Is that clear? Come on, yes और नो? आ जाइए, अब सुनिए मेरी बात को, सुनिए। सर आप जो इतनी बड़ी बड़ी बातें बता रहे हो इसमें से कभी कुछ एग्जाम में आता है? बिल्कुल, आप जो बोलने वाला हूँ एग्जाम में आता है। इधर देखो बेटा, टैक्स तभी लग सकता है जब लॉ होगा, टैक्स तभी लग सकता है जब लॉ होगा, और लॉ तभी लग सकता है जब लॉ बनाने की पावर होगी और उसकी एक स्पेसिफिक एंट्री होगी। टैक्स तभी लग सकता है जब लॉ होगा, और लॉ तभी लग सकता है जब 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 लॉ बनाने की क्या होगी? कम ऑन टेल मी, जल्दी बोलिए। जब लॉ बनाने की स्पेसिफिक पावर्स होंगी और उसकी एक स्पेसिफिक एंट्री होगी। अब इधर देखिए, ये बात कहाँ लिखी है कि टैक्स तभी लग सकता है जब लॉ होगा। एक और आर्टिकल है, आर्टिकल नंबर 265, वो साफ साफ बोलता है कि भाई सरकार टैक्स तभी लेवी करेगी, तभी कलेक्ट करेगी, यानी लगाएगी भी तब और निकालेगी भी तब जब उसके पास लॉ होगा। यानी no law is equal to no tax. अगर Income Tax लॉ ना हो, Income Tax एक्ट ना हो, तो मुझे बताइए क्या Income Tax आपसे सरकार ले सकती है?
Answer is no. कल को सरकार का मन करे यार ये ना हमारे देशवासी सांस बहुत लेते हैं, एक नया टैक्स निकालो, सांस टैक्स। ये जैसे ही सांस लें, ला भाई पैसे ला, पैसे ला, पैसे ला, जल्दी से ला। भाई साहब क्या मोदी जी के पास कितनी भी पावर हो, क्या मोदी जी ऐसा कर सकते हैं? आंसर is no बेटा। क्यों? क्योंकि टैक्स के लिए क्या चाहिए? कम ऑन, टैक्स के लिए क्या चाहिए? लॉ चाहिए। वो बात अलग है कि मोदी जी कोई भी लॉ पास करा सकते हैं पार्लियामेंट में, आज के डेट में चल रही है उनकी, right. But point is, point is बेटा एक बार बताओ, ऐसा लॉ पास होना आसान होगा कि मुश्किल होगा या होगा ही नहीं? इशप्रीत बोल रहा है कि वेनेजुएला में है ब्रीदिंग टैक्स, होगा भाई, वहां के सरकार ने पास कर दिया होगा लॉ, राइट। तो फिर से मेरी बात को सुनिए, फिर से मेरी बात को सुनिए बेटा, टैक्स तभी होगा जब लॉ होगा। लॉ बनाने की पावर 245, 246 और शेड्यूल नंबर 7 को मिला के आपके पास आती है। Is that clear? Is that clear? अब आप मुझे बताइए, Income Tax लग रहा है इंडिया में, क्या कोई लॉ होगा इसके लिए? बिल्कुल होगा। और Income Tax पे लॉ बनाने की पावर है या नहीं है, मुझे बताइए। Income Tax पे लॉ बनाने की पावर है या नहीं है? Come on, yes और नो, टेल मी। यस, मैंने आपको भी दिखाया बेटा, कहाँ दे रखी है। 245 में बोला पार्लियामेंट लॉ बना सकता है, 246 ने बोला पार्लियामेंट जो है वो आपके शेड्यूल 7 की लिस्ट 1 पे लॉ बना सकता है, और लिस्ट 1 में एंट्री नंबर 82, लिस्ट 1 की एंट्री नंबर 82 पावर देती है कि भैया जाओ बना लो लॉ। और क्या पावर देती है? Taxes on income other than, other than what? Agriculture income. Is that clear to everyone? जल्दी बोलिए, जल्दी बोलिए। इधर देखिए जरा प्लीज, मैं क्या कह रहा था बेटा, 245 ने क्या दी है? Power to make law, power to make law, right. अच्छा जी, इधर देखिए जरा, 246 ने, 246 ने क्या किया? उसको डिवाइड कर दिया। कैसे डिवाइड किया? डिवाइड ऐसे किया कि भाई साहब जो पार्लियामेंट है वो लॉ बना सकता है, कम ऑन, जो पार्लियामेंट है वो लॉ बना सकता है किस पे? लिस्ट 1 ऑफ शेड्यूल नंबर 7 की एंट्रीज पे। जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है वो लॉ बना सकती है लिस्ट 2 ऑफ शेड्यूल नंबर 7 पे। हम लिस्ट 1 को क्या बुलाते हैं बेटा? Union list. लिस्ट 2 को क्या बुलाते हैं बेटा? State list. और साथ में एक छोटा सा आर्टिकल और, आर्टिकल नंबर 265, जो क्या बोलता है? No tax if there is no law, no tax if there is no, no law, और simply without law no taxes, without law no taxes. अब जब हम इसकी कंबाइंड रीडिंग देने की कोशिश करेंगे, अब जब हम इसकी कंबाइंड रीडिंग देने की कोशिश करेंगे, मुझे बताइए क्या बात निकल के आ रही है? यही तो बात निकल के आ रही है बाबू कि भैया पहले तो आपको लॉ चाहिए, लॉ के लिए पावर चाहिए, और लॉ की पावर कैसे दी जाती है? आपको शेड्यूल 7 में किसी ना किसी लिस्ट में एंट्री डाल के दी जाती है। तो अब बताइए क्या टैक्स की, क्या Income Tax के लिए लॉ बनाने की पावर है? हाँ है, लिस्ट 1 एंट्री नंबर 82।
अब ये भी बता दो, क्योंकि लिस्ट वन में पावर है तो लॉ किसने बनाया होगा, पार्लियामेंट ने या स्टेट ने? कम ऑन, ये भी बता दो, जल्दी बताओ चैट में, क्योंकि लिस्ट वन में पावर है तो बेटा बता दो लॉ किसने बनाया होगा। कम ऑन, पार्लियामेंट ने बनाया होगा। अब ये भी बता दो, अब ये भी बता दो, क्योंकि पार्लियामेंट ने बनाया होगा तो कहां पे एप्लीकेबल होगा, एक स्टेट पे या पूरी इंडिया पे? क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है बच्चों, मज़ा ही आ गया, मज़ा ही आ गया। हाँ जी, कुछ ज्ञान की प्राप्ति हुई, कुछ मोक्ष की उपलब्धि थोड़ी थोड़ी होनी शुरू हुई टैक्स को लेके। कम ऑन, चलिए बहुत ही बढ़िया है। तो I hope यहाँ तक की सिचुएशन जो है आपको बिल्कुल क्लियर है। 245, 246, 265 आपको ये सारी चीज़ें पता है अब, पक्का पक्का। चलिए अब हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे और हम और बहुत सारी बातें पढ़ेंगे। याद रखिएगा बच्चों, मैं चाहूँ तो मैं आपको सब कुछ ना बोल सकता हूँ, लिख लो लिख लो लिख लो लिख लो, आपका टाइम वेस्ट होगा। आपको मैं इसकी पीडीएफ दे दूंगा। लिखने पे समय बिल्कुल बेकार ना करें, बैच जितने सही समय पे ख़त्म हो पाए उतना अच्छा है। आप बताइए आपके क्या थॉट्स हैं इसके ऊपर। लिखेंगे कब? अगर आपको लिखने का बहुत शौक है, पीडीएफ मिलेगी, कॉपी कर लेना, राइट। लिखेंगे कब? जब हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे। लिखेंगे कब? जब मैं एग्जाम्पल लिखवाऊंगा, जब मैं एग्जाम्पल करवाऊंगा, न्यूमेरिकल सॉल्व करवा रहा हूँ, तब लिखेंगे बेटा। Is that clear? बोल दो, ठीक है। और बिल्कुल कॉन्फिडेंट रहो, एक परसेंट भी आपको किसी भी तरीके से कहीं से कहीं तक डरने की, किसी भी चीज़ से परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। ओके, बोल दो। चलो जी, तो अब हम लोग मिलते हैं ब्रेक के बाद। ब्रेक होगा आपके लिए थर्टीन मिनट्स का ब्रेक देंगे, तेरह मिनट का ब्रेक देंगे बेटा आपको, और तेरह मिनट बाद वापस मिलेंगे। यहाँ पे टाइमर ऑन रहेगा, आप लोग जाइए ब्रेक पे होके आइए। ओके, चलो जी।